हर जगह आपको जॉब के लिए अपना रिज्यूमे भेजना पड़ता है या रिज्यूमे प्रिंट कराकर ले जाना पड़ता है। हर तरह की कंपनी में एक अलग तरीके का रिज्यूमे अगर आप ले जाते हैं तो ये आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होगा। आगे चल के मैं एक ऐसी वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि हर एक डिफरेंट तरह की कंपनी के लिए एक डिफरेंट तरीके का रिज्यूमे अगर आप ले जाते हैं तो आपके सक्सेस के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। या डिफरेंट तरह की इंडस्ट्री के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरह के रिज्यूमे भेजने में बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स आता है। ये सारी चीजें मैं आपको एक अलग वीडियो में बताऊंगा। अभी मैं आपके लिए एक ऐसी चीज लेके आया हूं जिससे आप चलते फिरते कहीं भी अपने मोबाइल से एक मिनट से भी कम समय में तरह तरह के रिज्यूमे बना सकते हैं और किसी को भी मेल के द्वारा, व्हाट्सएप के द्वारा सेंड कर सकते हैं। साथ ही आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके भी रख सकते हैं और चाहे तो प्रिंट भी करा सकते हैं। केवल आपको एक बार उसमें डिटेल डालने की जरूरत है और आपका डेटा भी कहीं लीक नहीं होगा और मन चाहा रिज्यूमे, मन चाहा फॉर्मेट बनके तैयार हो जाएगा एक मिनट से कम समय में। यहां कहूं कि अगर आपने एक बार उसमें इंफॉर्मेशन डाल ली तो उसको बार-बार एडिट भी कर सकते हैं, लेकिन रिज्यूमे बनने में आधा मतलब एक दो सेकंड ही लगेगा। चलिए करके दिखाता हूं और उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर दिखाइएगा ये वीडियो।
सबसे पहले हमें ये ऐप्स खोलना है, इंटेलिजेंट सीवी। इसको आप प्ले स्टोर से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर ये सारे सेक्शन आपको दिखाई देने लगेंगे। आपको एक एक करके इन सभी सेक्शंस को भरना है। लास्ट में व्यू सीवी करके अपना मनचाहा रिज्यूमे देखना है और तरह तरह के फॉर्मेट में आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर पर्सनल डिटेल पर हम जानकारी भर देते हैं, जैसे कि नाम अपना डालना है, एड्रेस डिटेल डालनी है, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, और इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो हमें फ़ोटो डालना है। फ़ोटो कैसे ऐड करेंगे चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो आपको फ़ोटो पर क्लिक करना है। फ़ोटो पर क्लिक करते ही आपकी मोबाइल गैलरी खुल जाएगी और वहाँ पर अपना एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो खींच के रख लीजिए और उसको इस तरीके से करके छोटा बड़ा करके आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको मैंने इस साइज का कर दिया है और सबसे ऊपर की तरफ जाएंगे और राइट के निशान पर क्लिक करेंगे तो ये फ़ोटो वहाँ पर अपलोड हो जाएगी और उसके बाद हमें सेव कर देना है।
अब ये सारी डिटेल जो हमने पर्सनल डिटेल में भरी थी वो सेव हो गई। इसी तरह से हमें एजुकेशन डिटेल भरनी है, एक्सपीरियंस, स्किल्स, ऑब्जेक्टिव और रेफरेंस भी भरना है। साथ ही अगर आप कोई अलग से सेक्शन जोड़ना चाहते हैं तो वो सेक्शन भी आप जोड़ सकते हैं। दोबारा से एडिट करना चाहते हैं तो इस तरीके से आके एडिट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अब मैं एजुकेशन वाले सेक्शन में ये सारी डिटेल भर लेता हूँ और लास्ट में इसको सेव कर दूंगा। अगर मुझे दूसरी एजुकेशन डिटेल डालनी है, जैसे कि मैंने बीए के साथ अगर एमबीए भी किया है तो वो भी डाल देंगे, बीटेक किया है तो वो भी डाल देंगे, ट्वेल्थ किया है तो वो भी डाल देंगे और एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ें हम डाल देंगे। इस तरीके से स्किल्स भी डाल देंगे यहाँ पर और इस तरीके से ये सारा कंप्लीट हो गया। अब अगर हम कोई और सेक्शन ऐड करना चाहते हैं, कोई और जानकारी देना चाहते हैं तो ऐड मोर क्लिक पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर पहले से कई सारे ऐसे ऑप्शन हैं जो कि आपको इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे तो आप उन्हें भी ऐड कर पाएंगे। इस तरीके से अगर आप चाहते हैं कोई नया सेक्शन बनाना अपने एक्सपीरियंस के आधार पर, तो क्रिएट न्यू सेक्शन पर क्लिक कीजिए और एक नया सेक्शन जुड़ जाएगा। जो भी लगता है कि आपके रिज्यूमे में ये वाला ऑप्शन होना चाहिए। इस तरीके से आप नए-नए सेक्शन जोड़ के उसमें डिटेल फिल कर सकते हैं। और एक बार जब पूरी डिटेल फिल हो जाए, personal, education, experience, skill, interest, project, language, तो व्यू सीवी करके आपको अपना सीवी दिखाई देगा। आप चाहे तो अलग-अलग फॉर्मेट में सीवी अपना देख सकते हैं, इसी डिटेल के साथ ही अलग-अलग कलर में देख सकते हैं, अलग-अलग फॉर्मेट में देख सकते हैं और सभी फ्री हैं, आप फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये देखिए अलग-अलग मॉडर्न फॉर्मेट में है, प्रोफेशनल फॉर्मेट में है। तो केवल अब आपको क्लिक करना है, आपकी जो जानकारी एक बार दी गई है उसी के आधार पर आपका जो रिज्यूमे है वो तैयार हो जाएगा। अगर आपको कोई डिटेल इसमें एडिट करनी है तो दोबारा से जानकारी में जाके एडिट कर लीजिए। इसको आप किसी को भी मेल में भेज सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, व्हाट्सएप से शेयर कर सकते हैं। अब ये मैंने डाउनलोड कर लिया तो ये कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। इसको मैं प्रिंट भी करा सकता हूँ, व्हाट्सएप से भी भेज सकता हूँ, शेयर कर सकता हूँ, कंपनी को भी भेज सकता हूँ, मेल आईडी से भी कंपनी को शेयर कर सकता हूँ या डाउनलोड करके अपने मोबाइल फ़ोन में रख सकता हूँ। तो इस तरीके से आपको शेयर करना है और यकीन मानिए कि ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐप्स है जो कि बिल्कुल फ्री है और बहुत ही काम आने वाला है। तो आगे से आपको साइबर कैफ़े जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर कीजिए।